नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अड्डा चौबीस सेवन पर। मेरा नाम है नवदीप सिंह और जैसा कि आप सभी जानते हैं रोज सुबह छह बजे हम किसी न किसी समसामयिकी के विषय पर चर्चा जरूर करते हैं। तो आज जो चर्चा का विषय है वो यह है कि भारत जितनी तेजी से अर्थव्यवस्था में प्रगति कर रहा है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का यह कहना है कि भारत बहुत दुनिया से आगे निकल जाएगा। यानी भारत ने अभी जिस तरह से अर्थव्यवस्था में बहुत सारे देशों को पीछे पछाड़ते हुए पांचवें नंबर पर अपनी जगह बनाई है, वही आपको भी समझने की जरूरत है कि कैसे इंडिया आने वाले समय पर अर्थव्यवस्था में अपनी जीडीपी ग्रोथ रेट को लेकर के और साथ ही साथ economy में अपने ग्रोथ के विजन को लेकर के आगे बढ़ने वाला है। तो आइए इसी का एनालिसिस करते हैं, चीजों को समझना शुरू करते हैं। सबसे पहले इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में और साथ ही साथ मुद्दे की चर्चा। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जैसा कि आप सभी को पता है, एक बॉडी है जिसका फॉर्मेशन हुआ था सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को और इसका हेडक्वार्टर्स वॉशिंगटन डी सी में है। बाकी मैं एक होमवर्क के तौर पर आपके लिए जरूर रखूंगा कि आप बताएंगे इस समय पर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के चेयरपर्सन कौन है। India may become third biggest economy after U S China in five years, यानी भारत यू एस और चाइना के बाद तीसरी सबसे बिग economy बन सकता है अगले पांच साल में। और साथ ही साथ ये न्यूज भी है कि इंडिया का जो ग्रोथ रेट है, इंडिया का ग्रोथ रेट इस समय पर छह पॉइंट आठ परसेंट के आसपास जाने वाला है और ये छह पॉइंट आठ परसेंट ग्रोथ रेट अपने आप में बहुत बड़ी बात है। भारत में inflation यानी महंगाई बहुत ज्यादा है। मुद्रास्फीति के inflation के इतना ज्यादा होने के बावजूद भारत अगर अपने ग्रोथ रेट को इतना कंटिन्यू तरीके से आगे बढ़ाता है, इसका मतलब हमारे लिए ये बहुत अच्छे संकेत हैं। आइए सबसे पहले तो ग्रोथ रेट की बात की जाए। गुड्स और सर्विसेज, ये दोनों चीजें जितना भारत के अंदर बनेंगी उतना ही भारत आगे बढ़ेगा जीडीपी की दृष्टि से, क्योंकि गुड्स एंड सर्विसेज की टोटल मॉनेटरी वैल्यू यानी वस्तुओं और सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य ही जीडीपी कहलाता है। और यदि ज्यादा से ज्यादा ये हमारे देश के अंदर बनने शुरू हुए तो इसका मतलब कि हमारा देश और ज्यादा प्रगति के पथ पर अग्रसर है। परंतु लेटेस्ट वर्ल्ड economy रिपोर्ट में इंडिया के लिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने बहुत सारी चीजें इशू की और जिनमें से इस ग्रोथ की बात हमने विशेष तौर पर कही। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पेज पर जब आप इंडिया को ओपन करते हैं तो कुछ इस तरीके का पेज ओपन होता है जो कि बेहद खूबसूरत है। और इकोनॉमिक चैलेंजेस आजकल विश्व में क्या क्या हैं, सबसे पहले उनकी बात की जाए। ग्रोथ अपने आप में एक इकोनॉमिक चैलेंज है। ग्रोथ का मतलब कि किसी भी देश को वृद्धि करनी है, ज्यादा से ज्यादा वस्तुएं एवं सेवाओं का उत्पादन करना है, तो गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन के लिए रिफॉर्म चाहिए, प्राइवेटाइजेशन को सपोर्ट मिलना चाहिए। जितना ज़्यादा निजीकरण होगा, जितनी कंपनियां छोटी छोटी अपने चीज़ों को बनाना शुरू करेंगे, उतना ही अच्छा gdp growth rate होगा। एग्जाम्पल के तौर पर एंटरप्रेन्योरशिप या जो उद्यमिता है, स्टार्टअप क्रिएशन का सिस्टम है, ये कल्चर भी भारत को बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचा रहा है। अगर इन्वेस्टमेंट हमारा लिबरलाइज हो जाए तो एजुकेशन और अनएम्प्लॉयमेंट ये दोनों ही, एजुकेशन बढ़ेगा और अनएम्प्लॉयमेंट घटेगा, यानी एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। अब inflation की जो सिचुएशन है इस समय पर, भारत में inflation की सिचुएशन काफी हाई है। मतलब भारत में इस समय पर महंगाई है और महंगाई दर, inflation का जो रेट है वो भी काफी तेजी से ऊपर की तरफ जा रहा है। इस तब इस पूरे के पूरे सिनेरियो में, इस पूरे दृष्टिकोण में अगर आप देखें कि हमें एक तो अपनी economy को रिकवर भी करना है और रिकवर करने के साथ साथ inflation को मैनेज भी करना है। इन दोनों चीजों पर भारत का जो काम है वो भले ही अगर मुद्रास्फीति को मैनेज करने पे बेहतर ना रहा हो, लेकिन भारत का काम इस समय पर ग्रोथ रेट में बहुत बेहतर है। फिस्कल की बात जब भी हम करते हैं, इसका मतलब यह है कि जो हमारे फाइनेंस सोर्सेज हैं, उन फाइनेंस सोर्सेज को, अपने रेवेन्यू को और ज्यादा मजबूत करें। जितना ज्यादा मजबूत रेवेन्यू होगा उतना ही बेहतर आगे चल करके हमारे देश में रुपए होंगे, हमारे देश में मुद्रा होगी और वो हमारे रेवेन्यू को मजबूत करने के बाद हमारे ही इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में काम आएगी। और बाकी आता है फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, जो आजकल वर्ल्ड फेस कर रहा है, भारत भी फेस कर रहा है, मतलब बैंक्रप्सीज। जैसे बहुत सारे ऐसे फर्म हैं जिनमें हम लोग एग्जाम्पल देते हैं, नीरव मोदी का हम एग्जाम्पल देते हैं, विजय माल्या का। ये लोगों के फर्म इस तरीके से फंक्शन नहीं कर रहे, जितना लोन उन्होंने लिया था बैंकों से वो लोन ये वापस नहीं कर पा रहे, हमारे देश से इस समय पर बाहर चल रहे हैं। इसी सिचुएशन में भी हमें जो ग्रोथ है उसे अपनी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी रखना है। तो एक I am F की ये जो फोटो है, इस फोटो के माध्यम से आप देख सकते हैं कि भारत के लिए I am F क्या बता रहा है। भारत की पॉपुलेशन को इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने कहा है लगभग एक दशमलव तीन नौ बिलियन यानी एक सौ उनतालीस करोड़, और इसमें दो हज़ार बीस में भारत की वृद्धि दर को माइनस सेवन पॉइंट थ्री दिखा रहा है, जबकि नाइन पॉइंट फाइव और एट पॉइंट फाइव वो दो हज़ार इक्कीस का प्रोजेक्शन और दो हज़ार बाईस का प्रोजेक्शन दिखा रहा है। वहीं देखें gdp पर कैपिटा की बात की जाए तो दो हज़ार एक सौ सोलह यू एस डॉलर्स में है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज्यादा है, यानी कि भारत में बेरोजगारी दर सात दशमलव एक प्रतिशत। हमारा जो मेन एक्सपोर्ट है जो हम पूरी दुनिया को देते हैं वो ऑयल एक्सपोर्ट है, स्टील है, फार्मास्यूटिकल केमिकल्स हैं। इसके साथ साथ अगर भारत की कहा जाए वैक्सीनेशन डोज कैसी है तो I am F के हिसाब से वैक्सीनेशन डोज नवंबर दो हज़ार इक्कीस में तिरपन प्रतिशत थी।
यहीं अगर inflation को देखें तो एनुअल परसेंटेज छह पॉइंट दो, पाँच पॉइंट छह और चार पॉइंट नौ प्रोजेक्टेड होना चाहिए, लेकिन इस समय पर inflation का रेट बहुत ज्यादा दिख रहा है। वहीं जब हम बात करते हैं ग्रॉस पब्लिक डेट की, यानी लोगों के ऊपर कितना कर्ज कहा जाएगा economy में, एक ये पैरामीटर होता है, तो वो भी धीरे धीरे कम होने के आसार हैं। कहीं वो नब्बे के आसपास, फिर कहीं वो अठासी के आसपास, और धीरे धीरे ऐसे ही डिक्लिनेशन होना चाहिए। तो यानी हमारे भारत की जो ग्रोथ है वो अगर छह पॉइंट आठ परसेंट से हो रही है, इसका मतलब ये है कि भारत सच में एक बेहतर रिकवरिंग economy के तौर पर आगे आया है। और साथ ही साथ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की इस रिपोर्ट के हिसाब से भारत अब पूरी दुनिया को पीछे छोड़ देगा। I am F के चीफ इकोनॉमिस्ट हैं जिनका नाम है पियरे ओलिवर गॉरिंचेस, और पियरे ओलिवर गॉरिंचेस ने कहा है कि इंडिया की economy बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है, पर साथ ही साथ यहाँ पर मॉनेटरी टाइटिंग भी होनी चाहिए, यानी ऐसा ना हो कि भारत की economy उतने बेहतर तरीके से पेस पकड़ने के बाद या एक्सिलरेशन मिलने के बाद औंधे मुंह नीचे आ गिरे। तो इसके लिए इन्होंने बात कही है। साथ ही साथ इन्होंने यह भी कहा है कि जो भारत की economy है उनमें अगर आप नंबर्स को देखें तो पर कैपिटा gdp जो दो हज़ार सत्ताईस में भारत की होने वाली है वो होगी तीन हज़ार छह सौ बावन रुपए, जो कि अभी हम लोग दो हज़ार में देख रहे थे दो हज़ार एक सौ सोलह के आसपास, वो अब डॉलर में हो रहा है तीन हज़ार छह सौ बावन डॉलर्स, रुपए मैंने बोला गलती से। और दो हज़ार बाईस में दो हज़ार चार सौ छियासठ जो आज है, यही दो हज़ार सत्ताईस में यानी आज से पांच साल बाद लगभग बारह सौ डॉलर बढ़ जाने वाली है। तो ये एक सिचुएशन है। इसके अलावा दूसरी सिचुएशन यह भी है कि इंडिया के पर्सपेक्टिव को अभी देखा जाए तो इंडिया ने रिसेंटली जर्मनी और जापान दोनों को बीट करते हुए अपने inflation को एक पैरामीटर सामने रखते हुए भी बहुत गजब तरीके का ग्रोथ दिखाया है। तो ग्रोथ रेट को मेजर करने का जो एक पैमाना है वो ऐसे है कि gdp के लिए एक बेस ईयर होता है और उस बेस ईयर से फिर gdp को कैलकुलेट किया जाता है। जैसे एग्जांपल के तौर पर दो हज़ार बारह एक बेस ईयर है तो दो हज़ार बारह बेस ईयर के हिसाब से gdp को हम लोग आगे कैलकुलेट करते हुए बढ़ते हैं। ऐसे ही gdp जब इस समय पर भारत की आप देखेंगे तो जितना परसेंटेज से ग्रोथ करेगी उतना ही बेहतर है। साथ ही साथ कुछ और भी ऐसी खबरें हैं जो भारत के लिए बहुत अच्छी हैं। उनमें से सबसे पहला है इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व। भारत का फॉरेक्स रिजर्व बढ़ करके हो गया है पाँच सौ पचास बिलियन यू एस डॉलर्स, यानी कि भारत में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के लेन देन के लिए जब आप पेमेंट करने जाते हैं तो फॉरेक्स रिजर्व के माध्यम से पेमेंट किया जाता है, जिसका पूरा फुल फॉर्म होता है foreign exchange reserve. Foreign exchange reserve सरकार का वह पैसा है जो एक्सपोर्ट के जरिए आता है और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया सरकार के बदले में इसे रखता है अपने पास। तो सरकार के बिहाफ में आर बी आई फॉरेक्स रिजर्व्स को होल्ड करता है। सिचुएशन कंफर्टेबल है, बैंक्स स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर धीरे धीरे आ रहे हैं, क्रेडिट साइकिल धीरे धीरे मजबूत हो रहा है, यानी बैंकों में रुपए आ रहे हैं और बैंकों में रुपए आने के बाद उनका अच्छे तरीके से आदान प्रदान भी होने लगा है।
पूरे विश्व में आप लोग देख सकते हैं, पूरे विश्व में जब आप देखना शुरू करते हैं कि किस तरीके से कैसे कैसे दुनिया भर में देशों के अपने अपने फॉरेक्स रिजर्व हैं, तो चीन का फॉरेक्स रिजर्व आप बहुत बड़ा पाते हैं। चीन के फॉरेक्स रिजर्व के बाद आप भारत का भी फॉरेक्स रिजर्व देखते हैं, स्विट्जरलैंड का भी फॉरेक्स रिजर्व देखते हैं, तो इन सभी देशों के फॉरेक्स रिजर्व आपको काफी ज्यादा दिखते हैं। तो चीन की बात करें तो यहाँ चीन में देख रहे हैं आप, चीन के अलावा जापान का देख रहे हैं आप बारह सौ पाँच बिलियन यू एस डॉलर्स, और वहीं स्विट्जरलैंड का देख रहे हैं आप सात सौ पचासी दशमलव सात बिलियन डॉलर्स। और वहीं अगर आप इंडिया का देखें फॉरेक्स रिजर्व, तो इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व है तीन सौ सत्तानवे दशमलव दो बिलियन डॉलर्स, जो कि इन्होंने उस समय पर बताया था, परंतु अब भारत की सिचुएशन कुछ और है कि पाँच सौ पचास बिलियन फिस्कल जो सिचुएशन है वो कंफर्टेबल है इंडिया के लिए। एनीवेज, इस डेटा के साथ साथ मैं ये भी बता दूं आपको कि यूनाइटेड किंगडम को रिसेंटली इंडिया ने पीछे छोड़ते हुए अपने आप को दुनिया भर में फिफ्थ लार्जेस्ट economy के रूप में शामिल कर लिया है या शुमार कर लिया है। भारत के फिफ्थ लार्जेस्ट economy बनने के पीछे कहानी ये है कि जनवरी से मार्च के क्वार्टर में जब हम ग्रोथ को देख रहे थे तो वो बहुत अच्छी थी, लेकिन वहीं साथ में हमें ये भी देखना पड़ेगा कि ब्रिटेन जितनी पॉपुलेशन में इतनी बड़ी economy है जिसे भारत ने इतने ज्यादा बड़ी पॉपुलेशन के साथ पीछे किया है, तो ये अपने आप में कोई बहुत ज्यादा खुश होने का विषय नहीं है। हाँ, यह जरूर है कि भारत धीरे धीरे इसी तरीके से प्रगति करते हुए कहीं ना कहीं ब्रिटेन और ब्रिटेन के बाद फिर तीसरे नंबर पर पहुंचने वाला है, यानी कि अमेरिका और चीन के बाद अगर कोई सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी तो वह भारत होगी। आप देख सकते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को आप देखिए, फिर उसके बाद आप चाइना को देखिए, फिर उसके बाद आप जापान को देखिए, जर्मनी को देखिए और फिर इंडिया को देखिए। इंडिया का जो इस समय पर आपको आठ सौ चौवन दशमलव सात बिलियन डॉलर का फिगर दिख रहा है, ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के ही सोर्स से लिया गया है। तो I hope कि अब आपको यह जानकारी पूरी तरीके से मिल रही। खैर, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस में indian economy जर्मनी के साथ लगभग जर्मनी के बराबर होने वाली है, और साथ ही साथ दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस में ऐसा कहते हैं कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के world economic outlook I M F world economic outlook issue करता है। यह भी प्रश्न पूछा जाता है परीक्षाओं में, तो थोड़ा ध्यान देना है कि I am F की वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक में यह कहा गया है कि दो हज़ार पच्चीस छब्बीस में भारत जर्मनी से और उसके साथ ही साथ दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस में भारत कहीं ना कहीं तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने के रास्ते पर है। तो ये रहा हमारा आज का एनालिसिस। आपको ये क्वेश्चन बताना है कि who is the current head of International Monetary Fund, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के वर्तमान प्रमुख कौन है। साथ ही साथ अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पर आपको किसी भी बैच को, किसी भी बुक को परचेज करने के लिए इन कोड्स को अप्लाई करना नहीं भूलना। इन कोड्स से आपको मिलेगा maximum discount. Thank you very much. मिलते हैं आप सभी से। चैनल को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसे पहुंचाएं मैक्सिमम लोगों तक। जय हिंद। मिलते हैं कल नए मुद्दे के साथ।